नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप देख रहे हैं PME विद्या चानल और चानल नमबर 9 पर आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट और शिक्षारते हम आपको बता दें कि इस सेशन में हम क्या और किस पार्ट पर बात करने वाले है हम नवी कक्षा के हिंदी के विद्यार्थियों के लिए कराए हैं एक पार्ट लहासा की और राहुल सांक्रतियायन आप जान ही गए हूंगे पार्ट का नाम सुनके कि राहुल सांक्रतियायन ने ये पार्ट लिखा है और उनके बारे में भी आपको धेर सारी जानकारे इस सेशन में दी जाएगी इस सतर की शुरुआत हम सरूर करेंगे लेकिन उससे पहले हम कुछ जरूरी बाते आपके साथ शेयर करना चाहते हैं साचा करना चाहते हैं और कि अगर आप इस सतर में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं कोई सवाल है आपके पास तो आपके सवालों का बहुत-बहुत स्वागत है, आप हमें करेंगे फोन कॉल, हमार टेलिफोन नंबर है डबल एडबल सीरो, डबल फोर सीरो, डबल फाइफ नाइन, और आप हमें एमेल भी कर सकते हैं, हमारा एमेल आडरूस है dth.class9.ciet.nic.in और हम सीधे रुख करते हैं अपने विशेशग्य की और और हमारे साथ स्टूडिय में मौझूद है हमारे विशेशग्य, आप हैं डॉक्टर नरेश कोहली, भाषा शिक्षा विभाग, NCERT.C. बहुत-बहुत स्वागत है आपका. धन्यवाद रेनू, हमश्कार शाथियो सभी को. बहुत-बहुत थन्यवाद रेनू, आपने एक तरह से अच्छी भूमी का बान दी कि राहुल, संकृतन क्या थे और उनका जो लेखनकारी है, किस तरह का था, उनका व्यक्तित्व किस तरह का था, इसमें दो चीजें हम बच्चर्चा में शामिल करेंगे, नॉमी की जो हमार ही पाठे पुस्तक है, शेति भाग एक, उसमें शामिल एक पाठ है, यानि कि साहितिक विधा की बात करें, तो एक यात्रा विरतान्त है, और दूसरा ये यात्रा विरतान्त तसलिए भी महत्वपूर्ण है, कि ये एक ऐसे लेखक का लिखा हुआ यात्रा विरतान्त है, जो इनकी पुस्तकों की बात करेंगे आपने कहानिकार कहा उपन्यासकार कहा यात्रा विर्तान तो उन्हें लिखे दर्शन के उपर उन्होंने बहुत कुछ लिखा और उन्होंने इतना जादा लिखा कि उनकी किताबों की संख्या इतनी है हम गिन्ने बैठे तो साइद उनके नाम भी पूरे नहीं कर पाएं लगबग 150 किताबें हैं उनकी और उसकी अलावा भी ना केवल किताबें बलकि ऐसी बहुत सारी सामगरी है जिसके लिए राहुल जी का योगदान पूरे केवल हिंदी साहित में नहीं बलकि भारतिय साहित मे और उसके साहित समाज संस्कृति और धर्म के अध्यान में बहुत बड़ा योगदान है और वो योगदान क्या है कि राहुल जी का जो सबसे बड़ा योगदान माना जाता है कि राहुल संकृतान इनका मूल नाम राहुल नहीं था इन्होंने ये जो नाम अपनाया वो साथी अपनी पाथे पुष्टक में घखें के परीचे में कुछya लिखी हुई हैं और उसमें इनका जो मूझनाम केदार पांडे है और आ जमगड़ उत्र परदेश में इनका जन्म हुआ 1893 में और क्योंकि इनका मूल नाम केदार पांडे है और में जब घुमकडी प्रवर्ती के कारण ही कहिए कि ये एक बहुत ज़्यादा उम्र नहीं थी उसके बाद वो अपना घर से निकल पड़े और अपने अध्यान के साथ साथ स्रिलंका में पहुंच गए 1930 में इन्होंने बहुत धर्म ग्रहन किया और वहीं से इनका नाम राहुल कि बल्की दो से तीन दर्जन दर्जन मतलब 30-36 भाषा हैं वो अकेले जानते थे कि सायद ही कोई ऐसी भाषा हो जो हमारे एशिया की जो कही जाती है और उसमें संस्कृत है पाली है प्राकर्थ है अब भरंश है तिबती है चीनी है जापानी है और रूशी भी है आप दिख प्राकर्थ है और रहू बहुत लंबी यात्रा है और इस लंबी यात्रा को ही अगर आप देखना चाहे तो इनके साहित-ये सर्जन में आपको दिखाई देगा इनकी जो किताब का नाम भी है वो ये मेरी जीवन यात्रा छे भागों में एक तरह से आप उन्होंने कहां कहां कैसे कैसे यात्रा की आत्मकथात्मक्त भी है वो उनकी छे भागों में आप देखेंगे साथ ही साथ ना केवल कहानी उपन्यास बलकि आत्मकथा और जीवनी और साथ ही साथ शोध जिसको रिसर्च कह रहे हैं कि आप राहुल जी के बारे में ये जो जानना बहुत जरूरी है हमारे विद्यार्थियों को कि इस पार्ट से भी जुड़ता है कि लाहसा की और क्यों गए वो किस लिए गए वो तो तिबबत में है तिबबत जो कभी चीन और तिबबत का विवाद है उसमें भारत भी अब शामिल हो गया है कहीं ने कहीं परतेक्स है परतेक्स रूप से हम लोग दलाई लामा का जानते हैं कि वो वहीं से आये थे तो ये जो सारी चीजें हैं उनका जो योगदान जो मैं कहना चाहरा हूँ विद्यारतियों से कि वो योगदान इस संदर में भी है कि एक समय आया था कि हमारे बहुत सारे जो बहुत साहिते के गरंथ हैं वो पाली और प्राकर्त में हैं जादा तर और उनका यहां से भारतिय भूमी से लगबग वो गायब हो गए लेकिन वो तिब्बती में और चीन में हैं वो उपलब्ध थे अनुवाद के माध्यम से या मूलते हैं वो वहाँ पे पहुँच गए थे जो भी यातरी यहां भारत आए वो वापिस लेके गए और चाइना में और तिब्बत में बहुत धर्म का बहुत अधिक परचार परशार हुआ फिर इन्होंने ये सोचा की अगर भारत में नहीं है तो चीन और तिब्बत में जरूर हैं तो ये उन गरंथों को वापिस लाने के लिए इन्होंने बहुत कम से कम इसमें की चार बार इन्होंने तिब्बत की यातराए की और सैक्डों ग्रंथ वो या तो हाथ से लिखके लाए, कोपी करके लाए या उनकी प्रती उपलब थी तो वो लाए और इतनी लाए कि आप सामाने ते इसमें भी वो संदर बाएगा कि जो यात्राएं आज की तरह से इतनी सहज नहीं होती थी कि आप फ्लाइट से गए या ट्रेंड से गए और कुछ दिनों में आ गए वो महिनों लगते थे जाने में और फिर वो कहते हैं कि सैक्डों किलों की किताब है पांडू लीफियां वो केवल जब भी जाते थे लेके आते थे और केवल इतना ही नहीं जो साधन मेंने का बहुत सीमित थे तो जो घोड़े या खचर खास तोर से जो पहाड़ी एरिया में थे उनसे ढोके लाते थे और उससे जुड़ी हुई बहुत सारी सामगरी जो रिसर्च की है बोध और पाली प्राकर्थ की है वो आज भी हमें पटना जो हमारा म्यूजियम है बिहार में वहाँ पे वो सुरक्षित है और वो कई सेकडों किलो है आप उसको पढ़ने वाले असोद करने वाले ये राहुल संकृतन का बहुत बढ़ा योगदान है कि उन्होंने बहुत धर्म ग्रंतों की या दूसरी जो रचनाएं थी वो भारतिय रचनाएं थी लेकिन यहां से गायब हो गई थी वो पाली और प्राकर्थ में या चाइनीज में तिब्बती में वहां सुरक्षित थी तो वो उनको ट्रांसलेट करके या एक तरह से पांड दुनिया के जितने भी बड़े बड़े जो धर्म है उनके जो फिलोसफी है उसका ध्यन किया और उस किताब का नाम है दर्शन दिक दर्शन कि यह भी एक बहुत रोचक किताब है वो भी देखनी चाहिए और जैसे मैंने बताया कि वो रशिया भी गए और रशिया से ही इक इस तरह से वोलगा वहां की नदी रश्या की और ये भारत की मुख्य नदी गंगा उसके माध्यम से सब्वेता और संस्कृति की जो कथा कही है वो भी बड़ी रोचका और बहुत महत्वपूर्ण है और साथी साथ इन्हों ने कहा कि एक किताब और इनकी जो बहुत चर्चित है वो ये है कि भागो नहीं दुनिया को बदलो आप किवल ये नहीं कि दुनिया में अच्छा नहीं है ये नहीं है आप ये ठीक है नहीं है तो फिर आप इसको सन्यास इसलिए नहीं कि आप दुनियादारी से मुक्ति पा जाएंगे भागना नहीं है दुनिया को बदलना है जो बदलाव आप देखना चाहते हैं और ये भी है इनका समय आप देखेंगे कि अगर मूल समय आप देखो बहुत बड़ा इनका हिस्सा जब हमारा देश गुलाम था अंग्रेजों के समय वो है और उसी के अलावा इनकी किताब है दिमागी गुलामी कि जो वो हर समय में रही है केवल उनके समय में नहीं कि गुलामी का बहुत बड़ा पहलू ये होता है कि आप आपका जो दिमाग है वो कहीं न कहीं एक तरह से सोचना बंद कर देता आप सामने वाला जो राजा है जो सत्ताधारी है जो आरोपित कर देता वैसे सोचते हैं इसको भी इन्होंने कहा नहीं आपको इससे भी मुक्त होना है और जिस यात्रा और गुमकड़ी की हम बात कर रहे हैं इन्होंने केवल गुमकड़ ये खुद नहीं थे यात्री खुद नहीं थे बलकि एक किताब भी लिखी गुमकड़ शास्त्र गुमकडी नहीं कहा उन्होंने ये भी पूरी तरह का एक शास्त्र है अर्थात कि आप जब भी यात्राइं करते हैं आज कल तो यात्रा करने का और जानने समझने का मुझे लग रहा परिभाशा ही बदल गई है कोई बहुत उसका रहा नहीं खास तोर से ये जो बहुत जादा उस पे फोटो पे और उस पे ध्यान केंद्रीत करते हैं उस जगह की उस जो भी कोई बिल्डिंग है कोई समारक है कोई सांस्कृति केंद्र है उसको जानने समझने की बजाए कि फोटो उतारने पे वो लगे रहते हैं और उसका जो मूल सम्वेदना वो कहीं लेकिन यह कहते हैं गुमकड सास्त्र में ही एक की असली जो घुमकड होता है वो मंजिल पे तो पहुंचता ही है लेकिन मंजिल से पहले की जो यात्रा होती है प्रक्रिया दरसल उसको महसूस करना ही असली घुमकड है अन्य था आपके वल गए और वहां से कुछ फोटो ले कि आगे वो नहीं है आपको घुमकड को अगर देखना है तो उस प्रक्रिया में देखिए और जो इस पार्ट में भी आपको दिखाई देगा कि हमारा उद्देश से घुमकड का केवल मनोरंजन नहीं होना चाहिए निसंदेह वो मनोरंजन भी एक कारण होता है लेकिन उसक की संस्कृति को समझते हैं उसकी जो भोगोलिक प्राकरतिक प्रस्तितियां उसको डिस्क्राइब करते हैं उसको समझाते हैं बताते हैं और साथी साथ उस कहना चाहिए उन संस्कृतिक बिंदूं की और बिशारा करते हैं जो कि हमें एक नई दुनिया में लेके जाते हैं ज कोशिश रहती है उनकी एक चीज और जो उनके व्यक्तित्व के बारे में जाननी वाली बात है कि जैसा मैंने पहली भी कहा कि वो दो से तीन दर्जन भाशाएं जानते थे तीस भाशाएं उसमें से तो एक दर्जन तो बहुत अच्छे से कहना चाहिए और यह कहते भी तिक पह जंगे भाशा इन्होंने जो कोशिश कि वो जो खास बात आंके नहीं चाह रहा हुं कि अंग्रेजी भी आती थी पाली प्राकरती आती थी सब संस्कृत भी आती थी लेकिन इनको लेखन है व अधिकांस्त है कहाता है उसकी वज decor घो उत्तर भारत कि कि हमारी भारत की हिंदी पट्टी जिसको हम बोलते हैं, हिंदी बेल्ट बोलते हैं, उसमें बहुत कुछ ऐसा है, जो कि हमें पीछे की ओर ले जाता है, और ये चाहते हैं भागो नहीं दुनिया को बदलो, ये बदलना चाहते थे, तो ये चाहते थे कि हमारे पास एक तार्किक दृष्टी कौन हो, ए इनके उपर बहुत बड़ा प्रभाव था, काल मार्क्स को भी, और रशिया में जब गए तो इन्होंने काल मार्क्स की हो, लेलिन की हो, स्टालिन की हो, सबकी जीवनिया लिखी, और हिंदी में लिखी, तो ये जो है कि जो सामगरी ये समझते थे, कि हमारे हिंदी शेत्र मे भी होनी चाहिए, वो वेग्यानिक दृष्टी कोन होना चाहिए, वो इनका बहुत बड़ा योगदान है, और इस पाठ की अगर हम बात करें, जैसे हमने कहा कि ये तिबबत कई बार गए, और जो ये जो पाठ है, हमारा इसमें जो संकलित किया है, हमारी पाठ है पुस्तक म ये पहली बार जब ये तिबबत गए, उसके बारे में है, आज से लगबग 90 साल पहले की, कहीए, हाँ 90 ही हो गए, 1939-1939 की बात है, और ये जब गए तो मैंने कहा जैसे बहुत सहज यात्राय नहीं होती थी, बहुत कठिन जटिल मार्गों से, उनको दुरगम रास्तों से ज इसमें बनें, लेकिन उससे ये भिक्षुक के रूप में गए वहाँ पर, इसमें पार्थ में संदर्ब आता है कि सामाने व्यक्तियों को जाने के इजादत नहीं होती थी, चाइना के प्रभाव से, वहाँ पर चाइना का एक तरह से वो था पूरा का पूरा आधिपत्त है, तो ये एक भिक्षुक के रूप में इनोंने यात्रा की और उसमें क्या आया, ये बड़ा रोचक है, मैं अपने साथियों से, विद्यार्थियों से, मित्रों से यागरे करूँगा कि आप जब भी किसी साहितिक विधा को पार्थ को पढ़ें, तो उसके लेखक के बारे में उसके कवी के बारे में थोड़ा सा जाने, तो हम उस पार्थ में सहज रूप से बहतर तरीके से प्रवेश करते हैं, वो हमारे सम्वेदना का हिस्सा जादा अच्छे से बनता है, तो आप बहुत सारी सामगरी आजकल तो सहज रूप में हैं, जैसे हम लोग अब यूट्यू ले सकते हैं, इनके बारे में भी उपलब्ध है, तो वो जरूर देखें, अब आईए इस पार्थ के बारे में थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, और पार्थ जैसे का इनकी पहली तिबबत यात्रा थी ये, और वो किस रास्ते से हुई, इन्होंने मैंने बताया ही कि वो न अल्टन हैं, उनके किले रहते थे, चीनी फोजीयों के जो थे, वो किले रहते थे, और उस किले में भी अब बहुत सारे किले लगबग ध्वस्त हो गए हैं, और क्या बचा है, वहाँ पे कुछ किसी हिस्से में कोई किसान बस गए है, छोटा सा गाउं बस गया है, वो आपक चलते हुए, जैसे देखिए, वहे नेपाल से तिबबच जाने का मुख्य रास्ता है, जिग्यासा होती है, वहे कौन सा, तो फिर ये होती है कि फरी कलिंग पॉंग का रास्ता जब नहीं खुला था, तो नेपाल ही नहीं, हिंदुस्तान की भी चीज़ें इसी रास्ते जाया करती थी, यह व्यापारिक ही नहीं, सैनिक रास्ता भी था, देखिए, वो कि उल रास्ते के बारे हैं, अब उसकी पूरी हिस्ट्री, उसकी जोग्रॉफी, सब बता रहे हैं, और आज उसकी क्या हालत है, अब क्या है, कि वो यातरा पे चल पड़े हैं, अब जो अगल और हिमाले हो, और चाय ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता, तो वो चाय के लिए रुखते हैं, कि आप घर में रुखते हैं, और वहां कहते हैं, चाय बनाने के लिए, यहां पे वो कहते हैं, एक दो खास बात कहते हैं, देखिए, इससे तुलना भी दो संस्कृतियों की, दो समाज की बातें आराम क्या है वहां जाती पाती छूआ छूट का सवाल ही नहीं है और ने औरतें परदा ही करती हैं ये दो ही वाक्य बहुत कुछ कह रहे हैं जो हमारे भारतिय समाज में क्या हालत है कि ये दो major जो इश्यू है वो उनके तरह इनों ने कह दिया लेकिन तिबबत में ऐसा कुछ नहीं है वो कहते हैं कि अगर बहुत निम्सरेणी के भिखमंगों को लोग चोरी के डर से घर के भीतर नहीं आने देते नहीं तो आप बिलकुल घर के भीतर चले जा सकते हैं यह उसकी खूबी है कि आपको कोई मना नहीं करेगा आप चाय बनाएगे और चाय भी इसमें अलग तरह की है कि आप मखन दे दीजिए और नमक इसमें लिखा है सोडा नमक जो होता है खास तरह से उसको उबाल के और घोल के बनाते जिससे उसका चाय का रंग आ जाता है यह चाय बनाने के प्रक्रिया के साथ साथ देखे टिपनिया दो ही तीन की सैनिकों पे चायनी समाज पे किसानों पे इस्त्रियों पे और जो जाती पाती का है यह है तरीका है कि केवल आप यात्रा नहीं कर रहें पूरे समाज की समझ हम आगे बढ़ा रहे हैं अब आए इसमें दूसरा इसमें अगले उसमें है कि वो उनका साथी है वो साथ चल रहा है सुमती उसका नाम इन्होंने कहा है और वो कहते हैं कि भिख्मंगों को जो बहुत भिख्मंगे भी जा सकते हैं लेकिन बहुत निम्न स्रेणी का यह बहुत लगा कि केवल इसलिए उसको रोग देते कि कहीं यह बहुत चोरी ना कर ले इसके लावा और कोई दिक्कत नहीं है वो जहां चाहें जा सकते हैं का मित्र है वो भी उनके साथ है अब आता है कि हम चले गए रास्ते में जो सबसे विकट वाला है देखिए यह अब हमें सबसे विकट डांडा दूसरा पैराग्राफ जो देखिए हैं 16-17,000 फीट की उचाई होने के कारण उनके दोरनों तरफ मीलों तक कोई गाउं गिराउं नहीं होते नदियों के मोड और पहाडों के कोनों के कारण बहुत दूर तक आदमी को देखा नहीं जा सकता और डाकूं के लिए यही सबसे अच्छी जगह है अब आपने बताया कि किस तरह की जोगराफीकल है उसका कोई दूर दूर तक नहीं आप हिमाले की कल्पना करिये और वो भी 16-17,000 फिट वाला हिमाला उचाई वाला अब वो क्या कहते है कि वहां पर डाकू क्या है वो कहते है डाकू भी वहां पे इसलिए मिलते हैं कि वो उनको डाकू वहां के मा विभाग का भी कोई इतना वो ध्यान नहीं देते क्यों कि अगर किसी ने कोई हत्या किये तो आपको भी नहीं मिलेगा कि किस कौन जानेगा ऐसे दुर्गम जगह में कोई गवा नहीं मिलेगा तो वहां पे सबसे वह कठिन और दुर्गम रास्ता थोड़ा खतरनाक भी है लेक कि दो मिनट है हमारे साथ ही तो एक बार आप उसकी पृष्ट भूमी को जान जाएंगे और कुछ शब्दों को जान जाएंगे तो आप सहज रूप से उस यात्रा में उसके यात्री आप भी हो लेंगे बेसक वह शाब्दिक यात्री हों उसके साथ पिर यह कहते हैं बिखम फिकमंगा यह हमारे तो उसको डर नहीं था फिर इसमें एक पहाड़ों के बारे में चर्चा है और वो कहते हैं कि एक जगे हम इतने कठीन रस्ते पे तिक रस्ता भी भूल गए हमारा जो घोड़ा था वो बहुत सुस्त हो गया वो रस्ता भटक गया और एक दूसरे इसमें पहनिस उपन्यास की भी देखिए यह है कि फिर रचनाकार ने जो पढ़ा है वो वहां पे उसमें एड़ा हो जाता है अब स्पेनिस उपन्यासकार की चर्चा इसमें है कि वो घोड़े कैसे धीरे धीरे चल रहा था तो उसको घोड़े का नाम क्या इसको जो पात्र है वो जरूरत है अब वो जाते हैं दूसरे गाव में रुकते हैं और वहां की चाय सत्तु जो भी एक जैसे ठुकपा शब्द आया है इसमें वो खाने का एक विसेश वहां तिबबत में मिलता है आप इनका जो एक साथी जो सुमती वो भी जानने वाला है कि वो जगे जगे जाता है गंडे के मतलब वो बोद जंडों की एक तरह से उसने अपना रसी सी बना रखिये जो धागा सा वो बांता उसको कुछ पैसे मिल जाते हैं तो यह जो कहना चाहिए अगर आप इसको एक यात्री की तरह उनके साथ साथ देखेंगे तो एक तरह से उस समय के आज से सो साल पहले की जो यात्राएं थी वो कितनी कठिन और रोचक एक साथ होती थी उसका वर्णन है इसमें और इससे हमें तिबबत समाज की हिमाले की ना केवल आपको केवल तिबबत की राजधा नहीं लाहसा पहुंचना उद्देश्य नहीं है, बलकि उस यात्रा में आप हम और उनके साथ चल सकें इस पूरी प्रकरिया को जानना, वहां की प्रकृति को, भुगोल को, उनकी संस्कृति को, समाज को, उनके रीती रिवाजों को, अगर हम एक यात्रा विरतान्त में दो प पढ़ने के बाद इनकी दूसरी रचनाएं भी हमारे विद्यारती देखें और शिक्षक देखें तो वो निशन्दे हमारे साथियों के लिए लाबदायक होगा, जी, हम बिल्कुल चाहते हैं कि हमारे विद्यारती और शिक्षगन जरूर इस अलग-अलग पाठों को जैसे हमारे विद्यारती ने का सब सर समय है कि यहां पर इस कारेक्रम करें समाथ करें हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि आप हमारे स्टूडियो आयर आपने राहल संकृतियायन का बारे में इतनी अच्छी और बहतरी जानकारी दी जो हमें सुनने में इतना अच्छा लग रहा था जो यात्रा विर्तान का जितना भी थोड़ा बहुत हिस्सा हमने पड़ा हमें पड़ने में बहुत मज़ा आया और हम कह सकते हैं कि वो कलंग के जादुगर है शब्दों के से खेलना उने बहुत अच्छी से आता है तो हमने बहुत अच्छी से मजे और अभी हम इस सत्र को यहीं पर समाथ करते हैं लेकिन आप बने रहें पीमे विद्या चानल्स के साथ मुझे रेनुबट के दीजे जाज़त, नमस्कार नमस्कार